हेलो वंडरफुल पीपल, स्वागत है आप सबका studyiq ias पे। मेरा नाम है Vasu Katara, senior faculty study IQ IAS। आप सबके लिए एक बहुत बड़ा एक opportunity, a moment of truth for you, जहां पर CSIR Council for Scientific and Industrial Research, जिसके बहुत सारे ऑफिसेज हैं थ्रू आउट इंडिया, लखनऊ में है, जम्मू में है, अलग अलग इंडिया के एरियाज में इनके ऑफिसेज अलग अलग पर्पस के लिए देखने मिलेंगे। CSIR के द्वारा रिक्रूटमेंट कई सालों के बाद किया जा रहा है। वैसे तो CASE case के तहत पहली बार रिक्रूटमेंट किया जा रहा है इस साल, जो कि इनके एक रिक्रूटमेंट प्रोसेस शुरू हुई है। और अगर आप देखेंगे कि इस पोजीशन पर ASO पर, क्योंकि या तो UDC LDC पर रिक्रूट करते थे, या तो डेप्यूटेशन पे अलग अलग मिनिस्ट्रीज से बुलाते थे, या तो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे रिक्रूटमेंट होता था, बट अब पहली बार डायरेक्ट रिक्रूटमेंट इतने बड़े स्केल पे देखने मिल रहा है। 444 वैकेंसीज हैं, 400 से ज़्यादा। अब अब इट्स वैसे तो कहना नहीं चाहिए कि बहुत बड़ा नंबर है, पर हाँ, जिस तरीके से गवर्नमेंट जॉब्स की बहुत कमी है इस टाइम पे, उस हिसाब से 444 is a big number. वरना तो हज़ार दो हज़ार सीटें होती तब जाकर हमारा जो ये एस्पायरिंग यूथ है वो अच्छे से एग्जाम दे पाता, क्योंकि कॉम्पिटिशन बहुत बढ़ जाएगा। और इस बढ़ते हुए कॉम्पिटिशन में एग्जाम के लिए आपको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती, तो वो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा ही कंसिस्टेंटली। ये टेलीग्राम ग्रुप मैंने आपके लिए डेडिकेटेड बनाया है, CSIR क्रैकर्स के नाम से। टेलीग्राम पे सर्च करोगे मिल जाएगा, इसको ज्वाइन कर लेना। आज ही क्रिएट किया है और क्रिएट करते ही कुछ 100 स्टूडेंट्स, 150 स्टूडेंट्स इसमें ज्वाइन कर चुके हैं, क्रिएट करते ही 5 मिनट में। तो आप लोग भी ज्वाइन कर लीजिएगा। वैसे मेन मेरा Telegram group Vasu Katara study I Q और इंस्टाग्राम पे मैं वसु डॉट कटारा के नाम से अवेलेबल रहता हूँ। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, मोबाइल नंबर इसी टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल रहता है, जिस पे आप मुझसे इंटरेक्ट कर सकते हो, बात कर सकते हो। अब देखिए, CSIR की रिक्रूटमेंट की प्रोसेस 2023 की शुरू हो चुकी है। मैंने आपके लिए एक हैंड रिटन डॉक्यूमेंट बनाया जिससे मैं आपको समझा सकूं कि आखिरकार एग्जाम का पैटर्न क्या है। सबसे पहली बात, और ये डॉक्यूमेंट मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। डेट एग्जाम फॉर्म भरने की 8 दिसंबर से शुरू हो चुकी है। आज एग्जाम फॉर्म ओपन हो चुका है, application window is open. Eligibility इस प्रकार है, मैक्सिमम आपकी 33 इयर्स की एज हो सकती है, मिनिमम का कोई क्राइटेरिया नहीं दिया है, बस आप ग्रेजुएट होने चाहिए और ग्रेजुएट किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो। अगर ऐसा है कि अभी आप फाइनल ईयर में हो, अभी ग्रेजुएशन आपकी पूरी नहीं हुई है, I am sorry, मैं दुख पूर्वक तरीके से बोल रहा हूं कि आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, because इसके लिए कोई स्पेसिफिक चीज लिखी नहीं गई है। दो पोस्ट हैं, एक है सेक्शन ऑफिसर की और एक है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की। और ऑब्वियसली सेक्शन ऑफिसर एक सीनियर पोस्ट होगी in comparison to the assistant section officer. अब एग्जाम पैटर्न क्या है, पहले सेक्शन ऑफिसर का समझेंगे और फिर साथ साथ ASO का भी समझेंगे। दोनों के अंदर एक कॉमन पेपर 1 होने जा रहा है, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे 150 मार्क्स के, जिसमें जनरल अवेयरनेस 100 मार्क्स का है, जिसमें तीन चीजें आ रही हैं। एक है history of India and Indian national movement, दूसरा है Indian polity, constitution, governance and social justice, जो आप UPSC के अंदर पेपर टू, जीएस पेपर टू में पढ़ते हो। और तीसरा है current issues of national and international importance. मतलब UPSC प्रीलिम्स के तीन एरिया को उठा के इन्होंने अपने पेपर वन के जनरल अवेयरनेस के पोर्शन में डाल दिया। दूसरा पोर्शन है आपका इंग्लिश लैंग्वेज का। इंग्लिश लैंग्वेज 50 मार्क्स 50 क्वेश्चंस है। आप मेरे पीछे नंबर ऑफ क्वेश्चंस देख सकते हो और उनके मार्क्स कितने हैं वो देख सकते हो। टाइम आपको सॉल्व करने के लिए मिलेगा 120 मिनट्स का, दो घंटे का। और हाँ, अगर गलत आपने सॉल्व किया तो नेगेटिव मार्किंग आपकी वन थर्ड होगी। Moving to the paper two. अच्छा, नोटिफिकेशन में एक पॉइंट बड़ा साफ लिखा है जो कई सारी वीडियोस यूट्यूब पे आपने देखी होगी, पर कोई डिटेल में पढ़ के बता नहीं रहा, बस लोग बनाने के लिए वीडियो बना रहे हैं, बट वो डिटेल इंफॉर्मेशन कोई दे नहीं रहा। उसमें पता है क्या लिखा है कि CSIR के पास राइट रिजर्व्ड है कि वो पेपर वन और पेपर टू सेम डे करा सकते हैं। इसके अलावा CSIR के पास राइट रिजर्व्ड है कि वो पेपर वन पेपर टू अलग अलग दिन करा सकते हैं। इसके अलावा पेपर वन पेपर टू शायद सेम डे हो अलग दिन हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। पेपर थ्री हमेशा डेफिनेटली अलग दिन ही होगा। अभी हम पेपर थ्री पे भी आएंगे। ये लिखा है नीचे that the above process is suggestive only, final decision to hold paper one paper two on the same day और on different days and when to hold paper, कि एग्जाम होगा कब वो भी डिपार्टमेंट कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ही डिसाइड करेगी अपने कंफर्ट लेवल के हिसाब से। मान लीजिए दस लाख लोग फॉर्म भर देते हैं, दस लाख लोगों ने अगर फॉर्म भर दिया तो फिर आप समझ सकते हैं कि इनके तो सर्वर भी क्रैश हो जाएंगे। तो इसीलिए ये कह रहे हैं कि अपने हिसाब से डेट अनाउंस करेंगे। So for clarity purpose there is no date out there. आप studyiq के इस प्लेटफॉर्म पे मेरे साथ कनेक्टेड रहो, सबसे ऑथेंटिक सबसे लेजिटिमेट इंफॉर्मेशन आपको रेगुलरली मिलेगी। पेपर वन का क्राइटेरिया समझ गया, सेम डे नहीं होगा, अलग अलग दिन भी हो सकता है, होने को सेम डे भी हो सकता है, पर उसकी कोई क्लैरिटी अभी इन्होंने दी नहीं है। 150 मार्क्स का पेपर वन है, दो घंटे का। पेपर टू पे चलते हैं। पेपर टू जिसका नाम है जनरल इंटेलिजेंस और मेंटल एबिलिटी का पेपर, जिसमें रीजनिंग, जनरल इंटेलिजेंस और जीएस के कई सारे एरिया आ रहे हैं। 200 सवाल हैं, पर ये 200 सवाल टोटल आठ सेक्शन में बटे हुए हैं। एक एक करके आठों सेक्शन को समझ लेते हैं। पेपर टू के अंदर टोटल एट सेक्शन जो जीएस पेपर से मिलते जुलते हैं। सबसे पहला आपका हमारा होता है क्वांटिटेटिव रीजनिंग, क्वांट का पेपर, 25 क्वेश्चंस होंगे। दूसरा होगा आपका रीजनिंग का पेपर, क्वांट एंड रीजनिंग के 25 25 क्वेश्चंस इन्होंने इंक्लूड करे हैं। अगर आप बैंक एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो ये स्ट्रांग होगा पहले से आपका, ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। इसके अलावा जनरल साइंस, जिसमें पढ़ना क्या है, six to ninth, six to twelfth NCERTs, छठी से बारहवीं कक्षा तक की एनसीईआरटीज पढ़नी है। चौथा एरिया क्या है? चौथा एरिया जो मैं पढ़ाता हूं economics and social development, eco मैं लिख रहा हूं शॉर्ट में, और एनवायरमेंट इकोलॉजी का एरिया है। ये हम UPSC के अंदर पढ़ते हैं और studyiq में हजारों बच्चे UPSC की तैयारी कर रहे हैं और आपके लिए इस CSIR exam का भी कोर्स लेकर आया जाएगा at a very affordable fees, जो कि मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको देखने मिलेगा वैसे भी, right. And obviously and obvious for obvious purposes, जो अभी तक studyiq के किसी कोर्स या किसी भी बैच में नहीं जुड़े उनको बस मैं एक बात बता दूं, कभी भी जुड़ते हो ना, एक कोड होता है that is VASULIVE, जिससे आपको मैक्सिमम discount मिलता है और वो नहीं, मेरी पर्सनलाइज गाइडेंस भी मिलती है। UPSC सिविल सर्विस एग्जाम के प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की स्टेज से मैं कई बार गुजरा हूँ और SRCC Shriram college of commerce का मैं खुद स्टूडेंट रह चुका हूँ, मैं खुद यूनिवर्सिटी में पढ़ा चुका हूँ, तो I will be the best person to help you in the area of economics. मैं कई सारे फ्री रिसोर्स भी यहाँ पे शेयर कर दूंगा मेरे टेलीग्राम ग्रुप CSIR क्रैकर्स पे। पांचवा सेक्शन मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स, ये आरबीआई ग्रेड बी में मैं पढ़ाता हूँ मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस, और मैं खुद कॉलेज प्रोफेसर रह चुका हूँ, तो I have taught this area. So I will be teaching this, the economics portion and the polity portion. ये तीन हैवी वेट एरियाज मेरे द्वारा पढ़ाए जाएंगे, मेरे को सब्जेक्ट्स एलोकेट किए गए हैं। अब देखिए कितने एरियाज बात कर चुके हैं, पांच की कर चुके हैं, छह सात आठ भी कर लेते हैं। एथिक्स, इंटेग्रिटी, एप्टीट्यूड, इसके एमसीक्यू आएंगे। आप ये UPSC के अंदर पढ़ते हैं और आरबीआई ग्रेड बी में पढ़ते हैं, वहां पे भी एथिक्स का पोर्शन रहता है, तो जो आरबीआई देते आ रहे हैं उनके लिए कोई नया एरिया नहीं होगा ये। अच्छा, और क्या है, इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन बनेंगे। ये हर एरिया जो आठ मैं आपके सामने नाम लिख रहा हूं, हर एरिया से 25 क्वेश्चन आएंगे, मतलब क्वांट के 25, रीजनिंग के, जनरल साइंस के, eco and ecology, environment ecology, इसके 25, मैनेजमेंट के 25, एथिक्स के 25, इंडियन ज्योग्राफी के 25, एंड एट्थ है आपका डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग। या बैंकिंग एग्जाम्स में पढ़ते हो डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग, इससे भी आपको 25 क्वेश्चंस देखने मिलेंगे। एंड 8 सेक्शंस, हर सेक्शन में 25 क्वेश्चन हो गए। कितने टोटल क्वेश्चन? 200 मार्क्स के 200 क्वेश्चन हो गए, 1 मार्क ईच। ये आपका पेपर 2 का पैटर्न है। पेपर 2 आपका डेट क्या होगी, सेम डे होगा, अलग डे होगा, ये सब CSIR के द्वारा बताया जाएगा ऑन ए टाइमली बेसिस। तो ये मैं आपको इन्फॉर्म आज कर दे रहा हूं। कोई भी कह रहा है कि ये डेट होगी वो डेट होगी, मत, मत मानो। फरवरी के अंदर एग्जाम हो सकता है, but it is bound to change also, ठीक है। पेपर 1 150 नंबर का था, पेपर 2 200 नंबर का हो गया। ये आपका स्टेज 1 है। स्टेज 1 बन गया 350 मार्क्स का। अगर आप मिनिमम थ्रेशोल्ड क्लियर करते हो, मिनिमम कट ऑफ क्लियर करते हो, जो भी डिजाइन किया गया है, जो भी इनके द्वारा बताया गया, अगर आपने वो क्लियर किया तभी आप मूव अहेड करोगे, तभी आप आगे जाओगे इन द नेक्स्ट स्टेज.
अब नेक्स्ट स्टेज क्या है, वो है पेपर थ्री, डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश या हिंदी इसमें अवेलेबल होगा। डिस्क्रिप्टिव के अंदर ऐसे राइटिंग दो क्वेश्चन आएंगे सौ मार्क्स के, मतलब पचास पचास नंबर के दो ऐसे। प्रेसी राइटिंग आएगी थर्टी मार्क्स की, सौ plus thirty one thirty. Letter writing या एप्लीकेशन राइटिंग आएगी ट्वेंटी मार्क्स की, hundred plus thirty plus twenty is one fifty. तो ये वन फिफ्टी मार्क्स का हो गया। और खास चीज ये है कि इंग्लिश और हिंदी इन दोनों में अवेलेबल होगा। ये चीज आपको खास ध्यान रखनी है। तो हिंदी मीडियम वाले बच्चे परेशान ना हो, आपके लिए भी एग्जाम में ख्याल रखा गया है। You have to you have to take और you have to choose one language. 150 marks का ये पेपर थ्री आपको दो घंटे 120 मिनट्स में करना होगा। अगर ये थ्रेशोल्ड क्लियर किया, paper one plus paper two plus paper three, मतलब जो स्टेज टू है 500 मार्क्स का टोटल, आपको अगर एसओ के लिए फॉर्म भरा है तो इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ASO के लिए फॉर्म भरा है आपने तो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। दोनों के लिए अलग अलग है, जो कि आपकी अगली स्टेज हो गई। सेक्शन ऑफिसर के लिए 500 का वो रिटर्न तो हमने देख लिया, इंटरव्यू का 100 और जोड़ लो, 600 मार्क्स में से फाइनल सिलेक्शन होगा। ASO के लिए कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है 100 मार्क्स का, और उसके आगे नोटिफिकेशन में साफ लिख दिया है कि ये कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है। ठीक है जी, ये आपकी नोटिफिकेशन में लिखा है, जो आपको मैं अभी क्लियरली बता दूं। काफी मिस इंफॉर्मेशन स्प्रेड की जा रही है कि ऐसे होगा एग्जाम वैसे होगा। अब अब मैं उस पर क्या बोलूं, आपको ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिल जा रही है, make best use of it. Exam centre बताए गए हैं फॉर्म के अंदर, मुझे नहीं लगता आपको इसकी कोई रिक्वायरमेंट होगी कि एग्जाम आप पास के शहर में जाके कहीं पे भी दे सकते हो। आपकी बेसिक सैलरी लेवल सेवन है जो कि 4600 ग्रेड पे है for the post of ASO, और आपके लिए एसओ की पोस्ट के लिए 4800 4800 ग्रेड पे की सैलरी होती है। अब एक बार सिलेबस और उनका डिटेल्ड Resources डिस्कस कर लेते हैं जो नीचे दिया गया है। फीस स्ट्रक्चर इस प्रकार है, पांच सौ रुपए पे करने हैं जिसको वापस नहीं दिया जाएगा, नॉन रिफंडेबल फीस है। SC, ST, women, person with benchmark disability, CSIR के डिपार्टमेंटल कैंडिडेट और एक्स सर्विसमैन जो आर्मी नेवी एयरफोर्स में सर्व, सर्व कर चुके हैं उनके लिए जीरो है। आप एक महिला हैं जीरो, अगर आप एससी एसटी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से आते हैं जीरो, आपको कोई फीस नहीं देनी है। ये इसका स्ट्रक्चर रहेगा। मुझे जो काम की चीज लग रही है मैं वो बताते जा रहा हूं और जो बेफिजूल की चीज है उन्हें स्किम करता जा रहा हूं। पेपर वन में तीन चीजें बताई थी, याद कर लो। Three things in paper one, history, polity, current affairs. History का सिलेबस क्या है? Sources of Indian history, Harappan civilization, Mauryan, Vedic era, post Mauryan period, Gupta period, ये हम आर एस शर्मा नाम की बुक आती है उसमें पढ़ते हैं। फिर मेडिवल हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री में बताया हुआ है इंडिया, नॉर्थ इंडिया में कन्नौज के आसपास एक्सपेंशन हो रहा था, दिल्ली के सुल्तानों के बारे में, दिल्ली के मुगल राजाओं के बारे में, आपके बाबर हो गए, हुमायूं हो गए, अकबर हो गए, शाह शाह आपके जहांगीर हो गए, शाहजहां हो गए, औरंगजेब हो गए, उनके बारे में।
मुगल के अलावा मराठा राजा और मेडिवल इंडिया में कई सारे भक्ति और सूफी मूवमेंट जैसे आंदोलन चले। India in the eighteen century, rights of British, अंग्रेजों का इंडिया में कैसे उद्गम हुआ, पुर्तगाली आए, डच आए, ये सारा एरिया आप पढ़ते हैं। मेडिवल हिस्ट्री आपको एस सतीश चंद्र से कवर करनी है। I will write it down, ये डिटेल वीडियो होने जा रही है, मैं लिखूंगा अभी, अभी ऊपर ऊपर से बता रहा हूं। और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के लिए आपको स्पेक्ट्रम और बिपिन चंद्रा पढ़नी है, इनसे आपका कवर हो जाएगा, जिसमें गांधीयन एरा, गांधी जी से जुड़े हुए इवेंट्स, जैसे एक केक नाम के एक ट्रिक होती है याद करने की, गांधी जी ने इंडिया के तीन बड़े आंदोलन किए थे, जिसको हम शॉर्ट में केक कहते हैं, सी ए के ई, के C for Champaran, A for Ahmedabad Satyagraha, K for Kheda. तो इस तरीके से याद रखना होता है, वो हम आसान तरीके से अपनी क्लासेस में यही तो सिखाते हैं, यही तो आपको बेनिफिट मिलेगा। This is what is the benefit. तो मैं यही तो समझाना चाह रहा हूं कि ये आपका, आप इन किताबों से R S Sharma, Satish Chandra, Bipin Chandra and Spectrum से कवर कर सकते हो history of India and Indian national movement. Next phase polity का, कॉन्स्टिट्यूशन लक्ष्मीकांत से कवर हो सकता है, वरना studyiq की बुक भी आती है पॉलिटी हिस्ट्री की, उनसे भी कवर कर सकते हो। Indian constitution, historical underpinning, evolution, features, amendment, significant provision and basic structure, ये हूबहू UPSC के जीएस पेपर टू के सिलेबस को इन्होंने कट कॉपी पेस्ट किया और इस पेपर में डाल दिया। मतलब एक शब्द इधर से उधर, ऊपर से नीचे करने की भी जहमत नहीं करी है हमारे CSIR department ने। लगता है उनमें जो भी इंप्लॉइज बैठे हैं कोई ना कोई कभी ना कभी ये एग्जाम दे चुका है UPSC का, तभी उन्होंने ऐसा किया। अच्छा, नेक्स्ट चीज, बच्चा पूछ रहा है क्या सर हम दोनों पोस्ट के लिए फिल कर सकते हैं? यस ऑफ कोर्स, आप दोनों के लिए फिल कर सकते हो। और 33 तक की एज है, तो अगर आपकी एज ज्यादा भी है, आपके UPSC के अटेम्प्ट खत्म हो गए, तब भी आप दे सकते हो, दोनों के लिए आप फिल कर सकते हो। नेक्स्ट, ये पूरा GS paper two, GS paper two polity का सिलेबस है, चाहे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन देखें, चाहे यूनियन स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज फंक्शन देखें, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अलग अलग प्रोविजन देखें, हूबहू वही है। Current events, national international importance के साफ इन्होंने लिख दिए। National issues, Indian economy, my subject, मेरी पूरी प्लेलिस्ट है इंडियन इकोनॉमी की इंडियानॉमिक्स के नाम से। करंट इश्यूज, करंट अफेयर्स इससे कवर हो रहे हैं नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के। इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, इसका भी बता रखा है कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, active passive, direct indirect, preposition, fill in the blank, synonyms, antonyms, sentence correction, common error, punctuation, idiom phrases, ये सब इसमें आपको देखने मिल रहा है। और ये सब आपका एसपी बख्शी जैसी किताब से कवर कर सकते हो। करंट अफेयर्स, ये सब करंट अफेयर्स आप studyiq की मंथली मैगजीन से कवर कर सकते हो, या कोई भी इंस्टीट्यूट की monthly magazine for that matter, क्योंकि करंट अफेयर्स हर इंस्टीट्यूट उन्नीस बीस ही होती है। दो दो अलग अलग करंट इंस्टीट्यूट्स, करंट अफेयर्स के इंस्टीट्यूट्स की मैगजीन में उन्नीस बीस का ही फर्क होता है।
बच्चा पूछा सर लेवल कैसा होता है एग्जाम का? लेवल आपका मॉडरेट लेवल होगा, not as hard as UPSC and not as easy as SSC और बैंक, बीच में होगा। मैं ऑनेस्टली बोलूं तो जीके जो है वो डिफेंस एग्जाम के सीडीएस एफकैट के एग्जाम के लेवल का होगा, सीडीएस सीएपीएफ एफकैट उस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है जी। चलिए आगे चलें। और मैंने बता दिया पेपर वन पेपर टू एक दिन होगा या नहीं होगा, ये आपकी सीएसआईआर ही अनाउंस करेगी कुछ टाइम बाद। Paper two general intelligence reasoning and how many of you have written bank और एसएससी एग्जाम, वहां ये पढ़ा है आपने, analogies, similarity, differences, judgement, decision making, virtual memory के क्वेश्चन, वर्बल फिगर्स जो होते हैं, non verbal series, number series, ये रीजनिंग में पढ़ा होगा आपने, यहाँ पे भी है। जनरल मेंटल एबिलिटी जिसमें आपका coding decoding, blood relations, direction sense, Venn diagram, alphabet test, sitting, mathematical operations, जो पजल जो होती हैं वो सब यहाँ पे भी है। क्वांट के अंदर LCF, HCF, simplification, decimal, data interpretation, ratio proportion, percentage, average, profit and loss, simple interest, compound interest, mensuration, time and work, time speed distance. Time speed distance तो सबका ही अच्छा होगा, आप लोगों ने अगर बेसिक मैथ्स करा है तो जो एसएससी बैंक पीओ करते हैं वो इसमें स्ट्रांग है। अच्छा, उसके अलावा साइंस, साइंस का 25 क्वेश्चंस का area, physics, chemistry, biology and computer IT का एरिया, ये चारों एरिया इसमें आ रहे हैं। ये आप वैसे भी UPSC के लिए करते हैं या वैसे भी आप अपने एसएससी एग्जाम के लिए करते हैं। इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट मेरा एरिया आ गया। इकोनॉमिक्स हम जो सिलेबस देख रहे हैं ना, ये नाइन्थ टू ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटीज का सिलेबस है, पर क्वेश्चंस का लेवल कुछ मायनों में नाइन्थ टू ट्वेल्थ एनसीईआरटीज के ऊपर भी हो सकता है, जिसमें economic, social development, environment, ecology, ये आपको करना है। इसके लिए बुक नहीं, studyiq की बुक जो आती है इकोनॉमिक्स की और एनवायरमेंट की, वही पढ़ना है और कुछ अलग से नहीं करना। और एनसीईआरटीज आप कर सकते हो नाइन टू ट्वेल्थ की, बट उसके अलावा nothing more is needed. Environment ecology सबसे ट्रिकी होता है क्योंकि करंट अफेयर बेस्ड है। UPSC के स्टूडेंट्स UPSC के प्रीलिम्स के अंदर एनवायरमेंट इकोलॉजी को हाथ नहीं लगा पाते क्योंकि इतने डाइवर्स एरिया से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब कोई जानवर वेस्टर्न घाट्स में पाया जाता है, कोई जानवर नॉर्थ ईस्ट में हमारे पाया जाता है, हिमालयन एरिया के अंदर। It's not possible to remember all the names, बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसीलिए काफी डिफिकल्ट एरिया रहता है। अच्छा, एथिक्स, इंटेग्रिटी, एप्टीट्यूड, एथिक्स और ह्यूमन इंटरफेस, इंटरफेस वाला पार्ट, सुब्बा राव और लेक्सिकन इसकी बुक आती है जो आपको पढ़नी है। डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, इसके लिए कोई परफेक्ट बुक नहीं है, किसी भी बैंकिंग के इंस्टीट्यूशन के मटेरियल को यूज कर लो, हम वैसे प्रोवाइड करेंगे हमारे जो CSIR batch है उसमें। मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स, हाँ ये मैं बताता हूँ, ये मैं आपको टी एन छाबड़ा से पढ़ाऊंगा, ये मैं ही पढ़ा रहा हूँ।
टी एन छाबड़ा बुक है प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, उसी से पढ़ाऊंगा। डीयू के हमारे प्रोफेसर थे, मेरे गुरु हैं, राइट, और उन्हीं किताब से मैं आपको उन्हीं की बुक से पढ़ाऊंगा। फॉरेन ऑथर्स बहुत सारे हैं बट वो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में नहीं है, तो I will be using T N Chhabra. और मेरे खुद के कुछ नोट्स हैं कॉलेज के, जो जब मैं खुद पढ़ाता था कॉलेज में, तब डीयू में पढ़ाया मैंने। I have taught in various colleges in India, Narsee Monjee Institute of Management Sciences and some other colleges I have taught. तो मेरे खुद के नोट्स बने हुए हैं। आरबीआई ग्रेड बी के टाइम के नोट्स हैं, मैंने आरबीआई एग्जाम भी लिखा है, नौकरी चाहिए थी भैया, दिए अलग अलग exam apart from UPSC. So these notes I have prepared, ये मैं आपको अपनी क्लास में कवर कराऊंगा, जिसमें आपका बेसिक्स ऑफ मैनेजमेंट क्लियर हो जाएगा। ज्योग्राफी, ज्योग्राफी के लिए अगेन इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी, वैसे तो सिक्स टू ट्वेल्थ, पर इलेवेंथ ट्वेल्थ सबसे इंपॉर्टेंट है। और उसमें भी इंडियन ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी का भी फिजिकल पार्ट। लोग सोच रहे हैं कि इंडियन ज्योग्राफी में फिजिकल ज्योग्राफी कवर नहीं होगी क्या? बिल्कुल होगी, एग्रीकल्चर भी होगा, इकोनॉमिक ज्योग्राफी भी होगी। इन्होंने नाम के लिए नेशनल ज्योग्राफी लिखी हुई है क्योंकि ये बताना चाहते हैं कि ये वर्ल्ड ज्योग्राफी नहीं पूछ रहे, ये सिर्फ इंडिया की ज्योग्राफी पूछ रहे हैं। ये आपका रहेगा। बाकी ऐसे राइटिंग हिंदी इंग्लिश के अंदर, प्रेसी राइटिंग और लेटर राइटिंग, इसका तो सिलेबस क्लियर है। और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए अभी चिंतित होने की जरूरत नहीं है, आगे जाकर ये करवाया जाएगा, तो अभी इसके बारे में परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो आपको फॉर्मेट मैंने बता दिया। अब सर बुक्स एक बार लिख दो कि कौन सी कौन सी पढ़नी है, और studyiq सर क्लियरली बताओ कोर्स ला रहा है नहीं ला रहा, can we depend on you और not. We are bringing course will be launched tonight, आज रात को लॉन्च हो जाएगा, जिसमें आप एडमिशन लेके अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन करोगे। आपके सारी तैयारी की सरदर्दी हम लेंगे, आपको सिर्फ शांति से पढ़ना है। आप एग्जिस्टिंग बैचेस में हो, जैसे कि UPSC का बैच आपने ले रखा है, एनसीईआरटी का बैच आपने ले रखा है, या कोई भी एग्जिस्टिंग बैच आपके पास है, तो आपको मैं एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी अवेलेबल कराऊंगा। CSIR क्रैकर्स, ये मैंने टेलीग्राम ग्रुप बनाया है, इस पे आपके लिए अवेलेबल कराऊंगा। बस इतना ही नहीं, आप ये मेन टेलीग्राम ग्रुप है मेरा, 17,000 के करीब इसमें लोग जुड़े हुए हैं, इस पर भी मेरे साथ जुड़ सकते हैं और इंटरेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम के बारे में क्लैरिटी चाहिए। अब बुक लिस्ट देख लें, पहले हिस्ट्री, पॉलिटी और थर्ड करंट अफेयर्स, ये आपका पेपर वन का पी वन, ये लिख देता हूं मैं। हिस्ट्री के लिए आर एस शर्मा और सतीश चंद्रा अच्छे से घोंट के पी जानी है, बहुत अच्छी किताबें हैं, ये अच्छे से पढ़नी है आपको। इसके अलावा बिपिन चंद्र, बिपिन चंद्र और स्पेक्ट्रम, ये मॉडर्न हिस्ट्री की किताब है। आर एस शर्मा है एंशिएंट हिस्ट्री की और सतीश चंद्रा है मेडिवल हिस्ट्री की, और बिपिन चंद्रा और स्पेक्ट्रम है मॉडर्न हिस्ट्री की। पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत।
स्टैंडर्ड बुक है। ये दोनों के लिए, हिस्ट्री और पॉलिटी के लिए studyiq की बुक्स भी आती हैं, पर studyiq बुक्स में upsc के लेवल का कंटेंट, मतलब बहुत एडवांस लेवल कंटेंट अवेलेबल है। कंप्लीट कवरेज चाहते हो, दो तीन चार पांच किताबें नहीं पढ़ना चाहते तो studyiq की बुक्स से रिप्लेस कर लो, वो study I Q dot com website पर मिलती है। वरना अगर चाहते हो कि बस कुंजी की तरह कोई किताबें मिल जाए तो ये सारी उसी प्रकार होंगी जो क्विक रिवीजन में हेल्प करेंगी। कुछ लोग सोच रहे हैं कि लूसेंट जीके भी पढ़ लेंगे। देखो लूसेंट जीके रिवाइज करने काम आ सकता है, पर लूसेंट जीके से अपनी तैयारी नहीं कर सकते, क्योंकि वो कॉन्सेप्चुअल नॉलेज नहीं बिल्ड हो पाएगी। प्रॉब्लम यह है, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज बिल्ड नहीं हो पाएगी, प्रॉब्लम यह है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट आपको जो देखने मिलेगा मुद्दे की बात वो ये है कि हमारा पेपर टू, उसके लिए क्या करना है। और करंट अफेयर्स तो रह गया। करंट अफेयर्स के लिए आपको monthly magazine any coaching institute कब से कब तक की, जनवरी 2023 से शुरू करना। अगर आप चाहते हो पूरे करंट अफेयर्स पे कमान बनाने की तो जनवरी 2023 से, 2023 मतलब 12 महीने पहले, दिसंबर में अभी हम 12 मंथ बिफोर, पूरा साल भर का कवर करो ताकि कुछ ना छूटे। हमें ये सिर्फ शॉर्ट शॉर्ट सिलेक्शन जो चाहते हैं उनके लिए है। जो लोग सोच रहे हैं कि सर मैं तो बस पेपर देना चाहता हूं, मेरे को तो कोई फर्क नहीं पड़ता, उन लोगों के लिए ये लॉजिक है कि वो आप तीन महीने का भी पढ़ लो, छह महीने का भी पढ़ लो, ठीक है। बट ऑनेस्टली स्पीकिंग, जो मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, एक साल का पूरा करंट अफेयर्स कवर कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत जरूरी होगा, ये बात ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट थिंग, अब इसमें क्योंकि 500 घंटों से ज्यादा के लेक्चर्स होंगे हमारी क्लास के, तो ये हम उनमें कवर करा देंगे सारे एरियाज पेपर वन के। पेपर टू के लिए what all areas to be done, एक बार वो बता दूं। पेपर टू के अंदर आठ सेक्शन है। क्वांट और रीजनिंग के लिए बेसिक आपकी अगर एसएससी की तैयारी करिए तो उनकी बुक्स, या राइट एसएससी या बैंक की, या सीसैट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उनकी बुक, अलग से कोई और बुक लेने की जरूरत नहीं है। अगर बहुत वीक हो तो हमारा जो बैच होगा सीएसआईआर का, उसमें कवरेज हो जाएगी। अच्छा, सबसे पहले क्वांट रीजनिंग का मैंने आपको बता दिया, our notes will be sufficient, वरना आपके जो पहले के नोट्स चलते आ रहे हैं उन्हीं को कंटिन्यू करो। टॉपिक्स बता दिए इन्होंने, बस उसी को प्रैक्टिस करते रहो। क्वांट और रीजनिंग में कोई आपको ज्यादा देखना देखा जाए तो मेहनत प्रैक्टिस पे करनी पड़ती है, क्वेश्चन सॉल्व करने पे करनी पड़ती है। Next third area, ethics, integrity, aptitude. Ethics के लिए सुब्बा राव नाम की बुक आती है, पर वो बहुत डेप्थ में है। शॉर्ट एंड सिंपल है लेक्सिकॉन। लेक्सिकॉन ले लो, डेफिनेशन पढ़ लो और हर डेफिनेशन का खुद मेंटली एमसीक्यू बनाने की कोशिश करो। हम क्या करेंगे, हमारी क्लास में दोनों बुक्स को इंक्लूड करेंगे और मेरे आरबीआई ग्रेड बी के टाइम के जो नोट्स हैं, क्योंकि I have given RBI interview also, तो उसको मैं इंक्लूड करूंगा इसके अंदर। Now next, economics, study IQ book, environment ecology, study IQ book, और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। फिफ्थ एरिया ऑफ कंसर्न जो आपको करना है, that is science and technology, six to twelfth NCERTs. Computer IT के लिए अलग मत करो, बेसिक जो आपको साइंस में कवर हो रहा है वो करना होगा। बेसिक जो आपका साइंस, जनरल साइंस में कवर हो रहा है, कवरेज हो रहा है, उसको करना होगा। सिक्स्थ एरिया जो कि आपका ज्योग्राफी है। Six to twelfth N C E R Ts, eleventh और ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करना है, और studyiq की ज्योग्राफी की बुक, क्योंकि उसके अंदर ना कंपाइल्ड हैं चार पांच किताबें, तो अलग अलग किताबें अलग अलग इंस्टीट्यूट जो सजेस्ट करेंगे वो मत पढ़ना, एक बुक में सब कुछ मिल जाएगा। कोई कहेगा जीसी लियोंग पढ़ लो, कोई कहेगा ये पढ़ लो वो पढ़ लो, माजिद हुसैन पढ़ लो, खुल्लर पढ़ लो, सविंदर सिंह पढ़ लो, एक बुक पढ़ पाओगे? ये जो फैलाव होता है ना, किताबें फैला के रख लूंगा, चार किताबें पांच किताबें खरीद लूंगा, उस माइंडसेट से बाहर निकलना होगा। लिमिटेड Resources मैक्सिमम रिवीजन, हमारा ये स्टाइल रहेगा प्रिपरेशन का, लिमिटेड Resources मैक्सिमम रिवीजन। ऐसे ही हमारे बाकी एरिया ऑफ कंसर्न जिसके अंदर आपको देखने मिलेगा, एक हो गया डिसीजन मेकिंग, इसके लिए any banking institute magazine, any banking institute notes, decision making, problem solving, या हमारे हमारे जो नोट्स मिलेंगे बैच के वो पढ़ लीजिएगा, studyiq नोट्स। हम सिंप्लीफाई ही करना चाहते हैं आपके लिए। मैनेजमेंट अगेन मेरे नोट्स, उस पर रिलाई होना है, दैट्स ऑल। अब सर आप बार बार बोल रहे हो कि CSIR batch है, बैच है, है कहाँ पे, एक बार इसकी इन्फॉर्मेशन दे दें। So I just open the link for you, आपको मैं एक बार शो कर देता हूँ आपको कहाँ मिलेगा। studyiq ऐप, वेबसाइट दोनों पे जा सकते हैं। उस पर सिंपली आपको 2024 के इस CSIR batch का लिंक आपको देखने मिलेगा कोर्स के अंदर। कैसे मिलेगा? studyiq वेबसाइट पे गए, यहाँ पे सर्च कर लिया CSIR, search किया तो उसके बाद आपके पास कोर्स का नाम आ जाएगा। Just a second, website is slow, बहुत लोग एक साथ क्लिक कर रहे होंगे। हाँ, CSIR SO ASO 2024 live batch, यहाँ पे दिख सेवन थाउजेंड ट्रिपल नाइन करा है, इतना पे नहीं करना। बाय नाउ पे जब क्लिक करोगे और डिस्काउंट तो उसके बाद मिलेगा ही मिलेगा, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरी personalise guidance, because I have been in this field for last six years. और अलग अलग एग्जाम, चाहे वो EPF हो गया, UPSC हो गया, RBI हो गया, अलग अलग एग्जाम्स में मैंने बच्चों को क्लियर करने में मदद करी है, लाखों बच्चों को पढ़ाया है अब तक, तो उस एक्सपीरियंस का फ़ायदा आपको मैं लूँगा। फाइव थाउजेंड ट्रिपल नाइन का ये कोर्स अवेलेबल रहेगा, प्लैटिनम बैच अवेलेबल रहेगा बारह महीने की वैलिडिटी के साथ, जिसमें आपका part one, part two, paper one, paper two, paper three, इन तीनों की तैयारी हो जाएगी। चार नोट्स मिलेंगे, क्वांट एंड रीजनिंग के लिए प्रैक्टिस शीट मिलेंगी। Number of hours paper one के 200 है, पेपर टू के 200 है और पेपर थ्री के लिए भी कुछ सेवेंटी एटी आवर्स होंगे। तो टोटल मिला के 500 आवर्स की प्रिपरेशन हो जाएगी। कोर्स एक साल वैलिड रहेगा। क्लासेस हम फरवरी से पहले कवर कराएंगे, दो महीने में, ऑन ए एक्सपेंशनरी बेसिस, मतलब हर चीज़ों को बड़ा बड़ा के पढ़ाएंगे। क्रैश कोर्स नहीं है ये, इट्स अ कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स जिसमें आपकी कंप्लीट कवरेज हो जाएगी। कहाँ मिलेगा आपको ये? studyiq वेबसाइट या ऐप पर। इसकी और जानकारी, बिकॉज आप कहीं पे पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप चाहते हो एक मेंटल सेटिस्फैक्शन कि मैं एक बार टीचर से बात तो करूं जो इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ा रहा है, तो आपको वो मेंटल सेटिस्फैक्शन इस टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी।
इन दोनों पे मेरा contact number, how to talk to me, how to communicate with me will be available. Just come and talk to me and I will be guiding you with my best possible abilities about the exam. But do not forget, मतलब ये गलती लोग कर देते हैं और इन्होंने कई स्टूडेंट्स ने UPSC बैचेस में, आईबी बैचेस में जुड़ने से पहले गलती करी है कि वो ये कोड अप्लाई करे बिना ही कोर्स ले लेते हैं सेवन थाउजेंड ट्रिपल नाइन का। इतना महंगा मत लीजिएगा। आपके लिए जब ऑप्शन है, जब आप VASULIVE admission discount code लगा के अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें ये सारी expert faculties including me will be taking lead, will be teaching, तो आप इसका फायदा लीजिए ना। सिर्फ डिस्काउंट ही नहीं, आपको इसके अंदर पर्सनलाइज गाइडेंस भी अवेलेबल होगी। Any time you want to ask any doubt, any question, how to strategize for the exam, that hand holding, that assistance will be provided to you. मैं एक डिटेल्ड सेशन भी लेकर आऊंगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस का, और जितने भी लोग यूट्यूब पे सवाल पूछ रहे हैं, come on the Telegram group, ask one on one questions, हम आपके सारे सवाल लेंगे। सेशन को प्लीज लाइक ध्यान से करिएगा। डेमो लेक्चर्स आपको चाहिए, डेमो लेक्चर्स मिल जाएंगे for all of all the teachers. मेरी पूरी 70 वीडियो की प्लेलिस्ट है इंडियानॉमिक्स की, जहां पे इकोनॉमिक्स मैंने पढ़ाया हुआ है, यूट्यूब पे ही अवेलेबल है, देखो जरा उसे, the quality of lectures which are for UPSC, ठीक है ना, कि किस प्रकार के, क्योंकि हर टीचर UPSC स्टैंडर्ड का है, तो the best of the best is available on StudyIQ, that's what I am saying. Thank you. Demos will be provided on the Telegram group, take benefit of it. And जो भी आपको हेल्प चाहिए, because number of hours बहुत ज़्यादा है, क्लासेस आपके बिल्कुल UPSC पैटर्न पे होंगे, quality comes at a price, do take benefit. Thank you, good luck, जय हिंद, जय भारत। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, यहाँ पे आके आप जुड़ जाइएगा। गुड।